Hello friends, welcome back my YouTube channel total study classes. So guys, आज हम लोग बात करने वाले हैं SSC GD कांस्टेबल जो 2018 में कैंडिडेट एग्ज़ाम दिए थे उनके साथ क्या हो रहा है और उन लोग को ज्वाइनिंग क्यों नहीं मिल रही है। सो गाइस, स्टार्ट करते वीडियो, आखिर क्या किया जा रहा है वो लोग के साथ। ये युवा 2018 में आई एसएससी कांस्टेबल भर्ती एग्ज़ाम में शामिल हुए थे। एग्ज़ाम में सफल रहे, मेडिकल भी पास किया, तमाम दूसरी प्रक्रिया भी पूरी की, लेकिन ज्वाइनिंग नहीं मिली। इसी को लेकर दिल्ली में शांतिपूर्ण नियुक्ति देने की मांग कर रहे थे, लेकिन मिला लाठीचार्ज। वहाँ 55,000 कैंडिडेट हक मांग रहे थे, लेकिन सबको हक नहीं मिला, बल्कि वो लोग को मारा गया और बहुत सारे वो लोग को टॉर्चर भी किया गया, जिसमें से बहुत सारी गर्ल्स थी, गर्ल्स को भी बहुत पीटा गया, उन लोगों को टॉर्चर किया गया क्योंकि वो अपने हक मांग रहे थे। इसलिए इस वीडियो में देखिए आप क्या हो रहा है, कैसे सबको मारा जा रहा है। आप देख सकते हैं इस वीडियो में सबको कैसे टॉर्चर किया जा रहा है, डांटा जा रहा है। और इसमें बहुत सारी गर्ल्स भी है और बॉयज़ भी है, सबके साथ एक ही व्यवहार किया जा रहा है। ऐसा ये लोग क्यों कर रहे हैं? बस ये लोग अपना हक मांग रहे हैं, फिर भी ये लोग ऐसा कर रहे हैं। जो ऐसा कर रहे हैं वो लोग को ऐसा नहीं करना चाहिए। और ट्विटर में बहुत सारे स्टूडेंट ट्वीट भी किए हैं, अपना वाजिब हक मांग रहे स्टूडेंट पर लाठी चार्ज का हम विरोध करते हैं। और ये पिक देखिए, ये दिल्ली रोड का ही पिक है, जिसमें बहुत सारे स्टूडेंट जो 55,000 कैंडिडेट जो ज्वाइनिंग के लिए वेट कर रहे थे तीन साल से, वो कैंडिडेट सब कोई अनशन कर रहे हैं। ये जितने भी कैंडिडेट है सब SSC GD 2080 के कैंडिडेट है। और ये वीडियो ये वीडियो गर्ल्स का है, ये भी आप देख सकते हैं। इसमें भी वही किया जा रहा है जो बॉयज़ के साथ किया जा रहा है। गर्ल्स को भी नहीं, उस पर भी दया नहीं दिखाई जा रही है कि गर्ल्स है वो उसके साथ ऐसा नहीं करे। धन्यवाद बड़े भैया। हंसराज मीना जी अपने आवाज़ बुलंद की युवाओं के लिए लाठी चार्ज कर रही है। सर जी सरकार ने इन चौकीदारी को वर्दी बदलाव दे तो किसी भी दृष्टिकोण से प्रतीत नहीं होता है। यह एक प्रजातंत्र देश की दृश्य है। सरकार के विरोध शांतिपूर्वक विरोध या प्रशासन प्रजातंत्र की धड़कन है। धड़कन को धड़कने दे नहीं देंगे तो प्रजातंत्र आप पे ही विलुप्त हो जाएगा। ये ट्विटर पे गर्ल्स ने ट्वीट किया था। ये।
ऐसे बहुत सारे ट्यूटर पे ट्यूट किए हैं। ये ये जो दिल्ली में प्रशासन कर रहे हैं कैंडिडेट के साथ मोदी सरकार से सवाल करते हैं तो सरकार भी मौजूद मौजूद नहीं है, जबकि सरकार के ख़जाने खाली तो नहीं है। नौकरी देने के बाद सैलरी कहाँ से देंगे? पेट्रोल डीजल पर टैक्स लगाकर विकास पर खर्च किया जा रहा है, हालाँकि विकास विज्ञापन के अलावा कहीं नज़र नहीं आता। ऐसे ऐसे ट्यूटर पे ट्यूट किए जा रहे हैं, मतलब वो लोग को ज्वाइनिंग इसीलिए नहीं दिया जा रहा है क्योंकि बहुत सारे जो हमारे गवर्नमेंट है, मोदी जी है, वो अभी पेट्रोल भी ख़रीद रहे हैं तो किसी और को, और से लेकर ख़रीद रहे हैं, अपने देश को दे रहे हैं, इसीलिए शायद ज्वाइनिंग नहीं दे रहे। पर ऐसा ये बात, ये झूठ है, ऐसा नहीं है। ये सरकार की नियति है कि उन लोगों पर लाठी चार्ज कराया जा रहा है। मतलब ये सरकार सरकार का ही किया हुआ है, उन ऊपर से ऑर्डर आया है, वो लोग बोले हैं तभी ऐसा किया, क्योंकि कोई भी पुलिस फोर्स किसी पे हाथ बिना किसी के बोले उठा नहीं सकता है। वो गवर्नमेंट बोला है तभी वो लोग ऐसा ही स्टूडेंट के साथ कर रहे हैं, जो खुद कल को इसी स्वाभाविक वर्दी में पहनकर देश की रक्षा करेंगे। मेरा सवाल इन वर्दी से पहने हुए नौजवानों से भी कि तुम और इन लोगों में फ़र्क बस वर्दी पहनने का है, वरना आपसे कमतर तो भी ये नहीं, इन्होंने इन्होंने भी लिखित पेपर दिया है। SSC GD कैंडिडेट पे पुलिस दोबारा लाठी चार्ज किया है। ये ये पिक देखिए गर्ल्स गर्ल्स का है। ये गर्ल्स को भी मारा गया जिससे ये अभी हॉस्पिटल में एडमिट है। इतना गंदा तरीका से उन लोग को साथ टॉर्चर किया गया है। माना जी सरकार से सभी युवा परेशान हैं, इसको हटाया बहुत ज़रूरी है, नहीं तो देश पूरा गुलाम हो जाएगा। ऐसे ऐसे ट्विटर पे ट्वीट किया जा रहा है। एक कैंडिडेट तो ये भी बोल रहे हैं कि युवाओं के निवेदन कुछ अलग सोचे, जैसे जहाँ भी सरकारी कार्यालय है वहाँ जाकर बिना मेहनत किए सीखे हुए कार्य को एवं इसके पूर्व जिस कार्य कार्यालय में जिस प्रकार का कार्य होता है उसका किताब नियम पढ़ते हुए कार्य करे, बिना वेतन के कार्य करके आंदोलन कर रहे ऑफिसर वर्क एक दाम अलग होता है। 2018 ही नहीं 2011 से अब तक जितनी भी भर्ती हुई है उस हर भर्ती के बच्चे पूरी प्रक्रिया होने के बाद भी अभी भी वंचित है। मतलब 2018 ही नहीं, जो 2011 में कैंडिडेट एग्ज़ाम दिए थे, जिनका मेडिकल टेस्ट हो चुका था, वो कैंडिडेट को भी ज्वाइनिंग नहीं मिला है।
मेरा खुद ज्वाइनिंग नहीं मिला है, जो जिसका मेडिकल मेडिकल पूरा क्लियर हो चुका है 2012 वाला को भी नहीं मिला है। तो ये 2018, 11, 12 ऐसे ऐसे बहुत सारे कैंडिडेट हैं जो एग्ज़ाम दिए, उनका ज्वाइनिंग अभी तक नहीं हुआ है। अब दिन दूर नहीं जब हिंदुस्तान में कर रहे होंगे, ज़रा सोचिए कि फ्यूचर का क्या होगा। जनता के जन्म जनमत की सरकार चाहते हो और तानाशाही की रोकना चाहते हो। ऐसे बिहारी और एक कैंडिडेट तो ये भी बोल रहे हैं आ, कुछ गलत नहीं हो रहा है इसके साथ, सब कुछ सही हो रहा है। इसी इसी के हकदार से ये सब वोट जॉब जॉब के लिए कोई दिया था तो कोई पाँच के जी गेहूँ के लिए दिया था। वोट वही दिया था जिन्हें अभी ज्वाइनिंग नहीं मिल रही है। अगर इस बेरोज़गारी की जगह पर ये जवान लोग होते तो क्या करते, ऐसा ही वे बेरोज़गार युवा आस करते हैं। सो गाइस, आप लोग को अगर समझ में आ गया होगा तो प्लीज़ अगर मेरे चैनल में न्यू है तो सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। और ऐसे ही मैं वीडियो अपलोड करती रहती हूँ। SSC GD जो 2018 वालों की ज्वाइनिंग नहीं हुई है उसको लेकर कुछ लेटेस्ट अपडेट मैं अपलोड करती रहती हूँ। तो सब सो गाइस, अगर आप लोग चैनल में न्यू है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। So guys, thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।